नमस्कार दोस्तो होमेपेथिवित सचिन में आप सब लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तो अगर आपका पाचन तंतर खराब है आपका पाचन आपका हाजमा जो वो ठीक नहीं है और आपको ब्लोटिंग गैस अपच जैसी समस्या बनी रहती हैं तो इस वीडियो को अंतक देखिएगा ये वीडियो आप लोगों के लिए ही है इसमें बहुत अच्छा होमेपेथिक कंबिनेशन में आप लोगों को बताने वाला हूँ जो जिसको अगर आप कंबाइन करके मिक्स करके यूज कर लेते हैं तो बहुत जल्दी आपकी अपच की श्तिती ठीक हो जाएगी और बहुत अच्छे से आपका जो खाना है वो डैजेस्ट होने लगेगा मतलब खाना सड़ेगा नहीं खाना अच्छे से बचेगा तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों खाना खाना जितना जरूरी है या आप क्या खा रहे हैं वो जितना जरूरी है उतना ही जरूरी ये भी है कि आपने अपना खाना कैसे खाया है खाना कब खाया है और खाना खाने के बाद आपकी एक्टिविटी क्या रही है Apache Indigestion में ये चीज भी बहुत important role play करती है सबसे पहले तो मैं आपको समझाता हूँ कि जो हमारा पूरा पाचन को समझना है और पूरा effect देखना है तो आपको एक पूरा elementary canal अपना जो है वो समझना होगा जो मूँ से लेके start होता है और नीचे जो NS की opening होती है जहां से स्टूल पास करते हैं वहाँ पे जाके end होता है ये पूरा pipe होता है जो अलग-अलग safe में change होता रहता है मूँ से start होता है फिर गला फिर एसोफेगस अपना ये food pipe फिर नीचे पेट आता है stomach का pouch आता है stomach के pouch से छोटी आथ start हो जाती है छोटी आत के दो-तीन ही से होते है duodenum होता है, geogenum होता है ileum होता है जो last में पूरा convert होके बड़ी आत में मिल जाती है फिर बड़ी आत भी हमारी जो है ascending, descending और transverse जो colon होते हैं उसमे divide होके last में rectum और NS में convert हो जाती है तो खाना मूँ से start होता है और NS पे जाके end होता है इसमें इसको हम अपना primary digestive system बोलते हैं primary digestive organ इसके अलावा कुछ secondary या accessory digestive organ भी होते हैं जो digestion में help करते हैं जिसमें liver बहुत important है liver है, goal blader है और pen की आज़ है, ये तीन बहुत important organ है जो accessory digestive organ है और जो हमारे teeth है हमारे मुह में जो teeth होते हैं ये भी accessory digestive organ है जो खाने को तोड़ते हैं हमारे मुह में salivary gland होती है जो saliva secret करती है कुछ enzymes भी निकालती है जो खाने का physical mechanical और chemical breakdown है वो करती है तो खाना जो हम खा रहे हैं वो यहीं से start हो जाता है इसलिए मैंने बता कि खाना कैसे खाया वो भी बहुत जरूरी है जब आप खाना खा रहे हैं तो खाने में बगवान ने जो दाथ दी हैं वो उसको breakdown physically breakdown करने के लिए दिये यहां मुह में saliva और दाथ के थुरूख खाना उतने चोटे टुकडों में और protein का conversion होता है carbohydrate का conversion होता है वो conversion easily हो जाए और खाना फिर small intestine में चला जाए small intestine में फिर जितना बरी खाना जाएगा वो उससे absorption उतना जिल्दी होगा छोटी आप का small intestine का काम यही है जो कुछ उसको मिला है उसमें से सब कुछ निकाल के और blood में डाल देना नहीं पर metabolism का भी बहुत बड़ा रोल है liver जो metabolize करता है अलग-अलग component को खासकर carbohydrate को, lipids को और protein का metabolism, protein का synthesize भी होता है protein का बनना भी होता है protein से ही अपना RNA और DNA बनता है अब आप समझें कि digestion कितना जरूरी जीज़े आप जो खा रहे हैं, कैसे खा रहे हैं कब खा रहे हैं, और कितना खा रहे हैं इस सब पे भी depend करता है कि आपका स्वास्ते कैसा रहने वाला है और आपका digestion जो पाच्चन तंत्र है वो कैसा रहने वाला है तो इन चीजों का दियान रखेंगे सबसे पहले खाना अच्छे से चबाएंगे उसके बाद फिर आपको बहुत सारे benefit देखने को मिलेंगे और खाना खाने के बाद कभी भी खाना खाने के बाद एकदम से सरीर को बैंड नहीं करना है थोड़ा थोड़े देर 10-15-20 मिनिट भी अच्छे से हो पाता है अब हम बात करते हैं जो अपना होमेथिक फॉर्मूला है जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ उसको कैसे बनाया उसके क्या benefit हमें देखने को मिलेंगे इससे पहले एक request करूँगा अगर आप लोग चैनल को पहली बार आएं वीडियो देख रहे है वीडियो आपको अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा साथ में जो बैल आइकन होता है उसको प्रेस करिए ताकि आने वाले सभी इसी टाइप की important वीडियो के notification आपको टैमली मिलते रहे हैं तो यहाँ पर हमने चार हमेथिक mother tincture लिए हैं बहुत जो function करते हैं सबसे पहला जो mother tincture है वो है चलिडोनियम चलिडोनियम लिवर की prominent remedy है और लिवर से बाइल के सिक्रेशन को इवन स्टमक में पेट से भी जो सिक्रेशन होते हैं digestive juices जो निकलते हैं उसको भी increase करता है तो यह digestion में help करती है दूसी जो remedy है वो है केरिका पपाया के केरिका पपाया जो पपीते से बनती है पपीता आप जानते हैं आतों के लिए रामबान की तरह होता है कॉस्टिपेसं से बचाता है हमें कप्ज से बताता है मतलब कप्ज होने नहीं देगा पपीता तो पपीते के extract से निकालके यह बनी ही medicine है केरिका पपाया का mother tincture पहला mother अब जुदूर होगी और नीचे जो अडिफिकेसन है वो अच्छे से हो पाएगा जो मल त्यागन है वो अच्छे से हो पाता है तो दो mother tincture हो गए हमारे तीसरा mother tincture है hydrostis canadensis hydrostis canadensis भी बहुत important remedy है पूरे digestive tract पे वाक करती है stomach पे करती है liver पे करती है और intestine पे करती है तीनों जगह इस remedy का बहुत अच्छा effect है hydrostis canadensis इसके extract भी अब तो इसके capsule भी modern medical science में भी लोग इसके capsule देने लगे है खासकर constipation को release करती है hard constipation है और constipation alternate diarrhea आगा है मतलब कभी कभ जो गया कभी diarrhea हो गया दर्स्त जैसा हो गया ऐसी situation बहुत बनती है या कोई आदमी कई बार stool pass करने के लिए यह भी आतों की problem है आतों में जो inflammation हो जाती है उससे यह सब कुछ हमें देखने को मिलता है चाहे छोटी आतों की problem है या बढ़ी आत की problem है उन सब के ल समझा देता हूँ जो fourth mother tincture है हमारा जो last mother tincture है वो है रोबीनिया का mother tincture रोबीनिया भी plant-based remedy है और रोबीनिया हमारे जो एक तरिके का जो acidic environment create होता है बोडी में उसको release करता है acidity, gas, apach, बदजमी, पेट, फूलना इन सब समस्याओं की single दवा है रोबीनिया रोबीनिया क हम लेंगे वो भी बताऊंगा proportion कैसे लेना है लेकिन इन चारो mother tincture को आपको अपने जो combination है उसमें मिलाना है total जो combination बनेगा वो लगवग 30 ml का मैं आपको बता रहा हूँ और 30 ml में कौन सी medicine कितनी रखनी है वो भी मैं clear कर दे रहा हूँ अब हम जान लेते हैं इन चारो mother tincture को किस ratio में आपस में mix करना है ताकि यह हमें अच्छे result दें इसके लिए सबसे पहला जो mother tincture है वो चलीडोनि लगबग 9 ml हमें लेना है दूसरा mother tincture है केरी का पपाया इसको भी 9 ml लेंगे और तीसरा जो हमारा important mother tincture है वो है hydrates इसको भी हम 9 ml लेंगे तो total 27 ml हो गया अब लगबग यह हमने 99 ml लिया है अब लगबग इनका half यानिके 4.5 ml हम लेंगे जो हमारा robinia है robinia को थोड़ा lighter हम रखना चाहा रहे है क्योंकि robinia को बहुत ज्यादा यूज करने से कई बार जो है और डाजेशन को प्रोपर करना है इसलिए robinia को हम इनसे आदा ले तो robinia को हमने 50% लिया तो total हमारा 31 ml के आसपास 32 ml के आसपास हो गया इस पूरे के पूरे solution को mix करके अच्छे से आप आप खाने के या तो एक गंटे बाद या एक गंटे पहले चाहे तो खाना खाने के एक गंटा पहले या खाना खाने के एक गंटा बाद जिनको problem indigestion किये जिनको अपच की समस्या जादा है यानि के खाना पचने में ज्यादा टाइम लगता है और undigested food material निकलता है वो खाना खान उसमें 10 फुन्देश की एड कर लेनी है और एक कप को बहुत दिरे-दिरे शिप-सिप करके हमें पीना है गुड-गुड बर के पीना एक कप को पीने में भी लगबग एक मिनिट हमें लगना चाहिए इतना दिरे-दिरे उसको पीना है एक गूड पीएंगे मुह में अच्छे Indigestion, अपच, बधजमी, गैस, यह सब समस्चा हैं, देरे-देरे क्लियर हो जाएंगी, कब्ज रहता है, आदतन कब्ज है, कभी कब्ज, कभी दस्त, मतलब constipation alternate, डाइरिया, यह सब situation भी इससे क्लियर हो जाती है, तो यह था आज का वीडियो, एक बहुत important digestive combination, चार मदटींचर को लेके हम कैसे बना सकते हैं, होमेपैथी में, उम्मीद करता हूँ, वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, वीडियो अच्छा लगा है, तो like करिएगा, share करिएगा, channel को subscribe जरू करिएगा, thank you